Hello friends, welcome to my YouTube channel Acro Pet World. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। जैसा कि आपको पता है कि हम बर्ड्स के रिलेटेड एसेसरीज़, पेट्स एसेसरीज़ के रिलेटेड हम वीडियोस लेके आते रहते हैं। सो आज हम एक नई वीडियो लेके आए हैं आपके लिए, जिसमें हम ड्रिंकर्स दिखाने वाले हैं आपको। होता क्या है कि हम अच्छे ड्रिंकर्स भी परचेज़ कर लेते हैं, पर फिर भी उनमें थोड़ी बहुत ही मिट्टी, गंदगी अंदर चले जाती है हवा के साथ, कबूतरों के उड़ने के साथ, या बेसिकली थोड़ी सी गंदगी उसमें फिर भी चले जाती है। जैसे कि अभी ये देख सकते हैं आप, ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी का ड्रिंकर है, इसके ऊपर बर्ड बैठ नहीं सकता है। शेप देख सकते हैं आप इसमें। अदरवाइज़ होता क्या, बर्ड्स जो है वो ड्रिंकर्स के ऊपर बैठ जाते हैं, बीठे करते हैं। सो वही बीठें ड्रिंकर्स के अंदर चले जाती हैं, तो वो गंदा पानी पीते हैं और बीमार हो जाते हैं। सो पर होता क्या है, अगर बाई चांस पहली बात इस पर बर्ड बैठ नहीं पाता, आप इसको हैंग भी कर सकते हैं, टांग भी सकते हैं। अगर बर्ड बैठ भी जाता है या बेसिकली वो उड़ते वक्त गंदगी डाल देता है, बीट कर देता है, तो ये बेसिकली बॉर्डर्स बने हैं। ये बॉर्डर्स क्या करते हैं, इस गंदगी को बीच में गिरने से रोक लेते हैं, ठीक है। और इसमें गर्दन डाल के बर्ड जितना पानी पीना होता है उतना पानी पीता है और उतना ही पानी इस टैंक, स्टोरेज टैंक से नीचे आता है। पर अब अच्छे ड्रिंकर्स यूज़ करने के बाद भी क्या प्रॉब्लम आती है, जब हम इसको ग्राउंड लेवल पे नीचे रखते हैं ज़मीन पे, तो क्या होता है, हमारे बर्ड जब इधर उधर उड़ते हैं तो उनके उड़ने से या हवा से थोड़ी बहुत ही गंदगी जो होती है वो उड़ के यहाँ से अंदर चले जाती है। सो, इतने कॉस्टली ड्रिंकर यूज़ करने के बाद भी बेसिकली अगर उसमें मिट्टी जा रही है और उसमें बीठें वगैरह या और गंदगी जा रही है या हमारे बर्ड्स बीमार हो रहे हैं, तो वो हमारे लिए एक बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है। सो, उसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेके आए हैं हम कि आप इससे कैसे बच सकते हैं कि आपके बर्ड्स जो हैं वो अच्छे ड्रिंकर्स में साफ़ सुथरा पानी पिए और वो जो एक्स्ट्रा मिट्टी गंदगी इसमें गिर जाती है, पंख्स गिर जाते हैं हवा के साथ, वो भी ना गिरें या कम गिरें। सो उसके लिए सोल्यूशन लेके आए हैं हम आप, आज आपके लिए। सो, पहले तो हम ये ड्रिंकर्स दिखा रहे हैं आपको। देखिए कि इस शेप के अगर आप ड्रिंकर्स यूज़ करते हैं तो इनमें बेसिकली गंदगी के चांसेस बहुत ही कम रहते हैं, क्योंकि अगर बर्ड्स इन पे बैठ नहीं पाते, होल्ड नहीं हो पाते, तो गंदगी के चांसेस कम हो जाते हैं। ये पाँच लीटर में, ऐसा सात लीटर में भी अवेलेबल होता है, पाँच लीटर है ये, फिर ये ढाई लीटर में भी अवेलेबल है, तीन में भी अवेलेबल है इस शेप में। तो आप देखेंगे हम ये एक और लेके आए, ये फीडर है, ग्रिड फीडर। इसमें क्या है, इसमें भी सेम वो लुक देखेंगे आप, शेप सेम ही है, ताकि बर्ड्स की गंदगी इसमें भी ना गिरे। इसमें आप मिट्टी, पत्थर वगैरह या ग्रिट वगैरह दे सकते हैं। सो, अब ये गंदगी से बचने के लिए हमने एक सोल्यूशन निकाला है इसका, वो दिखाने वाले हैं आपको। ये स्टैंड, ये देखिए, सो होगा क्या, ये जो स्टैंड है इसको ज़मीन से, ग्राउंड लेवल से चार इंची के करीब ऊंचा उठा देगा, जिससे क्या होगा, जैसे देख सकते हैं आप, ये इस हाइट पे आ जाएगा। जब ये इस हाइट पे आ जाएगा तो पिजन जब गर्दन डालेगा तो बेसिकली वही है, उसको थोड़ा सा इजी रहेगा, एक तो नीचे की तरफ नहीं रहेगा। दूसरी बात, अगर बाई चांस वो मिट्टी वगैरह कुछ उड़ती है तो वो यहाँ तक नहीं पहुँच पाएगी। सो इससे बेनिफिट ये होने वाला है कि जो अच्छे ड्रिंकर्स यूज़ करने के बावजूद भी जो मिट्टी वगैरह हमारे ड्रिंकर्स में थोड़ी बहुत ही चले जाती है, सो उससे बच सकते हैं। सो आप ये देखो ग्रेड पे भी यूज़ कर सकते हैं। अभी हम इस पर दूसरे ड्रिंकर्स दिखाते हैं आपको, ये देखिए। सो आप इसको इस वे में यूज़ कर सकते हैं, कहीं भी आप इसको रख सकते हैं। <clears throat> बेसिकली इसकी जगह आप नॉर्मल कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको ये स्टैंड ही ख़रीदना है। अगर आप कुछ नहीं ख़रीदना चाहते तो नॉर्मल ईट्स वगैरह लेके या थोड़ा सा उसको ग्राउंड लेवल से हाइट उसकी उठा दें, ताकि इस चीज़ में बेसिकली यहाँ होल से अंदर मिट्टी वगैरह कुछ ना जा पाए। सो ज़रूरी नहीं है आपको ये स्टैंड परचेज़ ही करना है, जस्ट ये आपके नॉलेज के लिए हम दिखा रहे हैं। यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको लगता है कि आपको यूज़ नहीं करना है, इसकी ज़रूरत नहीं है, तो आप इसकी जगह बेसिकली कोई पत्थर या ईंटें वगैरह दो रख के उसके ऊपर आपके ड्रिंकर्स को रख सकते हैं, जिससे बेनिफिट ये मिलेगा कि वो थोड़ा सा ग्राउंड लेवल से, ज़मीन से थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगा और आपके बर्ड्स के जो ड्रिंकर्स हैं, जो आपने इतने कॉस्टली ड्रिंकर्स भी यूज़ कर रहे हैं, उनमें मिट्टी नहीं जाएगी और ये नीचे से भी क्लीन रहेगा, आपको बार बार धोना भी नहीं पड़ेगा। अदरवाइज़ आप नीचे रखते हैं तो बीठें होती हैं, बीठों के अंदर वो बीठें लग जाती हैं, आपको क्लीन करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। सो आप उस मेहनत से भी बच जाते हैं। सो ये बहुत ही अच्छी ऑप्शंस हैं आपके लिए। आप ड्रिंकर, फीडर कुछ भी इस पर यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, सो मैंने आपको एक बेसिकली लोकल सोल्यूशन भी बता दिया इसके लिए कि अगर आप इसको नहीं अरेंज यूज़ करना चाहते, परचेज़ नहीं करना चाहते, तो आप इसके लिए बेसिकली लोकली दो ईंटें लेके इनके नीचे रख सकते हैं। एक तो वो ईंटें साफ़ रहेंगी, दूसरा बेसिकली गंदगी नहीं जाएगी इसमें। सो ये सोल्यूशन लेके आए थे आज हम आपके लिए। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you friends.